Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily Current Affairs की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम दोस्तों 25 अप्रैल 2022 से related most important current affairs discuss करने वाले हैं। तो इस लेक्चर को आप लास्ट तक यानी अंत तक जरूर सुनिएगा, जिससे आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन है वो बन सके और जो लास्ट में क्वेश्चन आपसे पूछे जाए वो भी बन सके। तो इस लेक्चर के लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो पीडीएफ के लिए Telegram Channel ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहां से आप इसका पीडीएफ जो है वो आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Studykar को फॉलो कर लें, बेल आइकन दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर को शुरू करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, 25 अप्रैल को योग प्रभा कार्यक्रम किसके द्वारा आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर होगा नागरिक उड्डयन मंत्रालय। यानी दोस्तों 25 अप्रैल को नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा योग प्रभा कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है। और इसका उद्घाटन कौन करने वाले हैं? तो दोस्तों इसका उद्घाटन करेंगे केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया। कौन करेंगे? ज्योतिरादित्य सिंधिया। और इसका आयोजन किस स्थान पर किया जाना है? तो सफदरगंज, सफदरजंग हवाई अड्डा जो है नई दिल्ली का, वहां पर इसका आयोजन किया जाएगा। इस योग प्रभा कार्यक्रम के दौरान क्या-क्या कार्यक्रम होंगे दोस्तों, तो याद रखिएगा, इस कार्यक्रम के दौरान जो विशेषज्ञ होंगे योग के, वो अपना व्याख्यान देंगे और योग का प्रदर्शन भी किया जाएगा। तो इस प्रकार का कार्यक्रम होने वाला है सफदरजंग हवाई अड्डे पर। और दोस्तों याद रखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2014 में 21 जून को अंतरराष्ट्रीय योग दिवस के रूप में भी घोषित किया था। यानी 21 जून को योगा डे मनाया जाता है, इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है, याद ठीक है, ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, नीति आयोग के हाल ही में उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका आंसर है डॉक्टर सुमन के बेरी। यानी जो डॉक्टर सुमन के बेरी हैं ये नीति आयोग के उपाध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। हाल ही में जो राजीव कुमार थे, डॉक्टर राजीव कुमार, उन्होंने नीति आयोग के उपाध्यक्ष के पद से अपना इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद सुमन के बेरी को नीति आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों जो सुमन के बेरी हैं ये 1 मई 2022 को नीति आयोग के उपाध्यक्ष के पद को ग्रहण करेंगे। नीति आयोग की बात आई है तो नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया था, जिसे पहले योजना आयोग कहा जाता था। यानी योजना आयोग को पहले किस नाम से जाना जाता था? सॉरी, नीति आयोग को पहले किस नाम से जाना जाता था? योजना आयोग के नाम से जाना जाता था, याद रखिएगा, ठीक है। और दोस्तों जो नीति आयोग होता है उसके पदेन अध्यक्ष होते हैं कौन? Prime minister of India. तो वर्तमान में अध्यक्ष कौन है नीति आयोग के? नरेंद्र मोदी जी। और इसके जो उपाध्यक्ष होते हैं, उपाध्यक्ष की नियुक्ति प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। तो वर्तमान में कौन बनाए गए हैं उपाध्यक्ष? सुमन के बेरी।
और इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है और अमिताभ अमिताभ कांत जो है इसके सीईओ है। कौन है? अमिताभ कांत हैं। दोस्तों जो नीति आयोग है ये सरकार का एक प्रकार से थिंक टैंक होता है। क्या होता है दोस्तों? Think tank. Think tank का मतलब है कि सरकार को सुझाव देने वाला, किस प्रकार से नीतियां बनाई जाए, किस प्रकार से उनको लागू किया जाए, इस प्रकार की सहायता उपलब्ध कराता है कौन? नीति आयोग। और राज्यों को और केंद्र सरकार को सलाह देने का भी काम करता है। अगला प्रश्न है, सैन्य अभियान का महानिदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों सेना का एक महत्वपूर्ण विभाग होता है जिसे सैन्य अभियान बोला जाता है, तो उसके महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? आंसर होगा इसका मनोज कुमार कटियार। कौन बनाए गए हैं? मनोज कुमार कटियार। तो दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार एक मई को कार्यभार संभालेंगे। वह वर्तमान में एक कोर के जनरल कमांडिंग ऑफिसर हैं। इससे पहले उन्होंने पश्चिमी सीमाओं पर पैदल सेना ब्रिगेड को और पर्वतीय डिवीजन की कमान को संभाला है। उन्होंने भूटान में भारतीय सैन्य प्रशिक्षण दल के प्रशिक्षक के रूप में भी काम किया है। दोस्तों मनोज कुमार कटियार को जून 1986 में राजपूत रेजिमेंट की 23वीं बटालियन में कमीशन किया गया था। अगला प्रश्न है, दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक तिपहिया वाहनों का कारखाना किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा तेलंगाना में। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक तिपहिया वाहनों का कारखाना कहां पर स्थापित किया जाना है? तेलंगाना में। कैलिफोर्निया की एक कंपनी है जिसका नाम है बिलिट इलेक्ट्रिक इंक। तो यह हर साल दो दशमलव चार शून्य लाख इलेक्ट्रिक वाहनों का उत्पादन करने वाली है और इसी के लिए ये तेलंगाना में कारखाना भी स्थापित कर रही है। तो दोस्तों कारखाने को दो चरणों में स्थापित किया जाएगा। पहला चरण 2023 की शुरुआत में पूरा हो जाएगा और दूसरा चरण जो है वो 2024 में पूरा होगा। दोस्तों कैलिफोर्निया में स्थित एक अन्य कंपनी है फिस्कर, तो ये भी हैदराबाद में अपना दूसरा मुख्यालय स्थापित करने की योजना बना रही है। ये भी दोस्तों इलेक्ट्रिक वाहनों को ही बनाती है। कंपनी ने जो विलेट इलेक्ट्रिक इंक नामक कंपनी है, इसने अपने तिपहिया वाहनों को के लिए गयाम मोटर वर्क्स के साथ अपना एग्रीमेंट किया है। अगला प्रश्न है, अमित शाह ने किस स्थान पर अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों अमित शाह जी जो कि गृह मंत्री हैं भारत के, तो वो मध्य प्रदेश के दौरे पर थे और उन्होंने भोपाल का दौरा किया और वहां पर अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया। तो दोस्तों इस बार यानी 2022 में जो अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया है, यह अड़तालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस है। दोस्तों ये अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का अर्थ क्या होता है? तो एक प्रकार से हम ये समझ सकते हैं कि जो पुलिस विभाग है उसके जो आला अधिकारी होते हैं उनकी एक बैठक, जिसमें पुलिस में किस प्रकार से सुधार किया जा सके, किस प्रकार से और रिफॉर्म किया जा सके, तो इस प्रकार की बातें होती हैं किसमें अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस में। तो गृह मंत्री ने इसका उद्घाटन किया, वहां पर उन्होंने मतलब अपना भाषण भी दिया है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री थे शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने भी इस कांग्रेस को संबोधित करने का काम किया है। अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस जो है 1960 में पहली बार आयोजित की गई थी पटना बिहार में। जो सैंतालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस थी उसका आयोजन 2019 में लखनऊ में किया गया था। ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर करिएगा। अगला प्रश्न है, 23 अप्रैल 2022 को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया गया? तो 23 अप्रैल को world book and copyright day मनाया गया। World book and copyright day मनाया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, वर्ल्ड बुक और कॉपीराइट डे 23 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड बुक और कॉपीराइट डे को इंटरनेशनल डे ऑफ बुक के रूप में भी जाना जाता है। तो बुक डे को किताबें पढ़ने, लिखने, ट्रांसलेट, पब्लिशिंग और कॉपीराइट के महत्व को दर्शाने के लिए इस दिन को खास तौर पर मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय पंचायत दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 24 अप्रैल को। तो दोस्तों 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायत दिवस मनाया जाता है। अब ये क्यों मनाया जाता है, थोड़ा सा आप ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों भारत में पंचायती राज व्यवस्था उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत लाई गई थी, जिसे दोस्तों 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू किया गया था। यानी कानून बना या संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ बानवे में और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसको लागू किया गया था। तो इसी दिन को याद करने के लिए ही हर साल 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। अब बात आती है कि राष्ट्रीय पंचायत पंचायती राज दिवस को कब से मनाया जा रहा है, तो आंसर होगा इसका 24 अप्रैल 2010 से। तो 2010 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने इसका उद्घाटन किया था और ये घोषित किया था कि हर साल 24 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाएगा, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। और इस बार 2022 में जम्मू कश्मीर में आयोजन हुआ है पंचायती राज दिवस का प्रधानमंत्री का, यानी प्रधानमंत्री का एक कार्यक्रम था कहां पर, जम्मू कश्मीर में। तो धारा 370 हटने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पहली बार जम्मू कश्मीर की यात्रा पर गए हैं और यहां से उन्होंने देश भर की पंचायतों को वर्चुअली रूप से संबोधित भी किया और वहां पर कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया है। तो दोस्तों तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत संविधान में पार्ट नाइन भी जोड़ा गया था। ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर कर लेंगे। अगला प्रश्न है, किन्हें हाल ही में लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर है नरेंद्र मोदी जी को। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को हाल ही में पहले लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और इसका आयोजन मुंबई में किया गया है। और दोस्तों आज मतलब 24 अप्रैल को जो नरेंद्र मोदी जी थे ये जम्मू कश्मीर से कहाँ पर गए हैं, महाराष्ट्र गए हैं, मुंबई गए हैं और वहां पर इन्होंने इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया और उन्हें लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से मुंबई में सम्मानित किया गया है। ठीक है, याद रखना है कि जो लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार है ये पहला पुरस्कार है इस प्रकार का, और जो पहला पुरस्कार है ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। चलिए फ्रेंड्स, आपसे कुछ क्वेश्चन पूछते हैं तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? दूसरा क्वेश्चन है, नीति आयोग का गठन कब किया गया था? तीसरा क्वेश्चन है, अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस पहली बार कहां आयोजित किया गया था? तो इन सभी के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर आप अपनी तैयारी अनअकैडमी पर करना चाहते हैं तो राजा गुप्ता को फॉलो कर लें और उनके माध्यम से कोई भी कोर्स अगर परचेज करना चाहते हैं तो एक कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन। खबरी पर आप हमें फॉलो जरूर कर लें, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाते हैं, तो आप खबरी पर जरूर फॉलो कर लें। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दें, शेयर करें सभी दोस्तों को डिफरेंट social media प्लेटफॉर्म पर। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।